Welcome welcome welcome, Motif Electric के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। मैं हूं मोहित राय गोयल और आज हम देखने वाले हैं मोटिफ के M seven G mini auto switch connection कैसे किए जाते हैं। मोटिफ के एम सेवन जी मिनी के कनेक्शन बहुत आसान है। एम सेवन जी मिनी एक ऐसा ऑटो स्विच है जो कि छोटा पैकेट बड़ा धमाका। इसके अंदर आपको मिलते हैं छह फायदे। नंबर वन, अगर आपकी इनपुट वोल्टेज में कोई भी अनबैलेंस है तो तुरंत आपकी पंप या मोटर को बंद करेगा और आपकी मोटर को सुरक्षित रखेगा। नंबर टू, अगर रिवर्स फेज आ रहा है तब भी आपके ये पैनल को बंद कर देगा। नंबर थ्री, अगर फ्लक्चुएशन है तो भी बंद कर देगा और सुरक्षित रखेगा। नंबर फोर, कि ये आपकी मोटर को जब लाइन ठीक हो जाएगी यानी हेल्दी हो जाएगी, वोल्टेज ठीक आने लग जाएगी, तो आपकी मोटर को ये ऑटोमेटिकली ऑन कर देता है और चलाता है। तो ये थे इसके चार फायदे। इसमें तीन ऑपरेशन होते हैं, मैनुअल, एस पी पी और ऑटो। आइए तीन मोड को हम समझते हैं। बाईपास मतलब, जैसा कि नाम बताता है, बाईपास मतलब ये ऑटो स्विच सिस्टम से आउट हो गया तो बाईपास हो गया, तो समझिए ये है ही नहीं, आप अपने पैनल को जैसा चलाते थे वैसे चलाएं। अगर आप इसको रखते हैं एस पी पी मोड में यानी बीच वाले मोड में, ये बीच में, तो आपको ये कोई भी मोटर में अगर लाइन में प्रॉब्लम आती है तो मोटर को ये बंद कर देता है, लेकिन ऑटोमेटिकली ऑन नहीं करता, बंद कर देता है। कोई प्रॉब्लम आएगी तो ये बंद करके आपकी वेट करेगा कि आप इसको देखें और अपनी मोटर को खुद ऑन करें, ये ऑन नहीं करेगा। अगर आप इसमें ऑटो में करते हैं तो ये सारी प्रॉब्लम से आपकी मोटर को सुरक्षित रखता है और प्लस जैसे ही लाइन ठीक हो जाती है उसके बाद इसमें सेट दिए गए ऑन टाइम डिले, जो कि अमूमन अमूमन दस सेकंड होता है, उसके बाद ये मोटर को वापस ऑटोमेटिकली ऑन कर देता है। तो ये थे तीन मोड, बाईपास, एस पी पी और ऑटो। अब हम देखते हैं इसमें इंडिकेशन कौन सी है। इसमें इंडिकेशन है, पहली इंडिकेशन है डिले, सेकंड इंडिकेशन है मोटर ऑन, तीसरी इंडिकेशन है फॉल्ट और चौथी इंडिकेशन है पावर ऑन। तो जैसा कि नाम बताता है, पहली इंडिकेशन है डिले। जब ये ऑन होता है, जब आपकी मोटर ऑन करता है तो ये इसके दिए गए टाइमर यानी पांच या दस सेकंड जो ऑन टाइम डिले है तब ये लाइट चलेगी। जब ये लाइट जब ये डिले खत्म हो जाएगा, दस सेकंड खत्म हो जाएंगे, तो डिले की लाइट बंद होके आपकी मोटर की ऑन लाइट जल जाएगी। और अगर कोई फॉल्ट है तो फॉल्ट की लाइट जल जाएगी और मोटर को ये ऑफ कर देगा। पावर ऑन यानी जब इसमें पावर आने लग जाएगी तो आपको ये बताएगा कि पावर आ चुकी है। आइए देखते हैं इसकी कनेक्शन। इसमें दिए गए हैं सात तारे। पहली है तीन तारे जो कि है लाल, पीली और नीली। जैसा कि नाम बताता है, लाल लगेगी रेड फेज यानी एल वन में, वाई लगेगी आपकी येलो फेज यानी एल टू में, और ब्लू लगेगी आपके बी फेज यानी कि एल थ्री में। अब आते हैं नीचे की चार तारों पे, जो कि है कनेक्शन की तारें। इन कनेक्शन तारों को बड़ा ध्यान से देखिए। नीचे दी गई हैं दो काली तारें और दो ग्रे तारें यानी सलेटी तारें। पहली काली तार जाएगी आपकी एल वन पे यानी कि आर फेज के आर तार के साथ, और दूसरी जाएगी रेड स्विच के साथ। जो बची हुई दो सफेद तारें हैं वो जाएंगी आपकी दोनों हरे बटन पर। तो ये थे बड़े सिंपल कनेक्शन। आइए हम देखते हैं कि इसे कनेक्शन कैसे किए जाते हैं।
ये अपना मोटिफ का M seven mini auto switch है। इसका आज हम कनेक्शन करेंगे एम डी पी एक सौ बीस मोटिफ के स्टार्टर में। जो अपना ऑयल स्टार्टर है, इसको हम पहले थ्री फेज सप्लाई देंगे। थ्री फेज सप्लाई देंगे। इसका आर फेज से आर वायर कनेक्ट करेंगे ये ऑटो स्विच का। वाई फेज का वाई फेज के साथ मेन लाइन के कनेक्शन कर देंगे इसका। और ऑटो स्विच का बी फेज और मेन लाइन का बी फेज हम इसको ऐसे कनेक्ट कर देंगे। ये हमने अपना जोड़ दिया है। ऐसे ही इसका अपना सात वायर होता है एम सेवन मिनी का। दो ग्रे वायर होगा जो वो अपना आ, हरे बटन पर लगेगा, स्टार्ट बटन पर। एक वायर हम लगाएंगे अभी स्टार्ट बटन के एक पॉइंट पर। दूसरा स्लेटी तार हम इस पॉइंट पे लगा देंगे। और एक ब्लैक वायर हम ये वाला हुआ पॉइंट स्टॉप बटन का इस वाले पॉइंट से खोलकर जो अपना एल वन की तरफ गया हुआ है वो पॉइंट हटा देंगे और यहाँ पर हम अपना एक ब्लैक वायर ऑटो स्विच का लगा देंगे।
ये अपना ब्लैक वायर लग गया है और जो ये पॉइंट खाली हुआ है इस पर हम इंसुलेशन टेप के साथ अपना दूसरा बचा हुआ ब्लैक वायर लगा देंगे। ये अपना मोटिफ मिनी का एम सेवन मिनी का कनेक्शन हो चुका है। अब हम इसको मेन सप्लाई देंगे। मेन सप्लाई ऑन होते ही पावर ऑन और डिले का बत्ती जलेगा। सबसे पहले मैनुअल पे हम इसको चेक करेंगे। मैनुअल पे ऑन ऑफ करेंगे, ऑन ऑफ हो रहा है। अब फिर हम इसको ऑटो में डालकर चेक करेंगे। तीस सेकंड के अंदर ये चलेगा। अब हम जैसे ही एक फेज का अपना कम होगा तो ये फॉल्ट का बत्ती जलकर ये अपने आप ऑटो में ऑटो कट कर देगा स्टार्टर को, और जैसे ही फेज ठीक होगा ये फॉल्ट का बत्ती चला जाएगा और स्टार्टर फिर ऑटोमेटिक में स्टार्ट हो जाएगा।
तो जैसा कि आपने देखा कि Motif M seven G mini के कनेक्शन कैसे ऑयल स्टार्टर में किए जा सकते हैं। मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी और आप इससे अपने कनेक्शन को बिल्कुल ठीक लगा पाएंगे। फिर भी अगर आपको कनेक्शन में कोई भी दिक्कत आए तो आप हमारे नीचे दिए गए टोल फ्री नंबर पर कॉल कीजिए और तकनीकी सहायता को पाइए। मोटिफ के पास हर तरह का ऑटो स्विच अवेलेबल है और पैनल की है विशाल श्रृंखला। इन पैनल की जानकारी के लिए आप हमारे वेबसाइट पर जाके भी देख सकते हैं या फिर नीचे दिए गए टोल फ्री नंबर पर कॉल करके भी जानकारी ले सकते हैं। मुझे उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। हमारे वीडियोस को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.